मानेनिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र बोदी जी देवियों और सज्जनों हमारे लिए अपार हर्ष का विशे है कि हमारे बीच हमारे मानेनिय प्रधानमंत्री उपस्तित है मैं उनसे विनम्र आग्रह करूँगा कि वो अपने विचारों को हमारे साथ साजा करेगा सबसे प्राथना है अपना स्थान दीजिए अगाइए अगाइए जापान में रहने वाले भारत के दोस्तों और बड़ी संख्या में यहां पधारे भारतिय समुदाई के मेरे सभी साथियों आप सब को नमश्कार को नीचीवां मैं सोच रहा था कि मुझे कोबे क्यों ले जा रहे है इतने बार आया हूं इतने लोगों से मिला हूं इतना चीज परिचीत सारे चेहरे हैं मैंने का आज मिझे क्यों ले जा रहो कौन आएगा लेकिन मैं देख रहा हूं कि पहले से आपका उत्सा बड़ी रहा है आपके इस प्यार के लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं करिब साथ महीने बाद एक बार फीर मुझे जापान की धर्ती बराने का सोगभागी मिला है पिछली बार भी यहां बसे आप सभी साथियों से और जापानी दोस्तों से समभाद का अउसर मिला था यह सही योगी है कि पिछले बर जब मैं यहां आया था तब मेरे प्रियमित्र सिंजो अबेशान का चुनाव नतिज़ा आ चुके थे और आप सभी ने उन पर विश्वास जताया था और आज जब मैं आपके बीच हूँ तो दुनिया के सबसे बड़े लोग तंत्रा भारत ने इस प्रधान सेवक पर पहले से भी जादा अधिक विश्वास अधिक प्यार जताया है मुझे पता है कि आप में से भी अनेक साथियों का इस जन्मत में योगदान रहा है किसी ने भारत आकर के प्रत्यक्ष काम किया मेहनत की 40-45 डिग्री टेंपरेचर में काम करते रहे कुछ लोगों ने सोशल मीडिया के माध्यम से ट्वीटर भारत के इस लोक तंत्रा के उत्सव को और अधिक ताकत्वर बनाया और अधिक प्राणवान बनाया और इसके लिए भी आप सभी का मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कात्यों 130 करोड भारतियों ने पहले से भी मजबुस सरकार बनाई है और यह अपने आप में बहुत बड़ी घटना है और तीन दसक बात पहली बार लगातार दूसरी बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई है भारत जिला विशेयों देश उसमें यह सिद्धी सामान्य नहीं है और वैसे तो 1984 में भी लगातार दूसरी बार एक पार्टी की सरकार बनी थी लेकिन उस समय के हालात आपको मालूम है कारण क्या थे वो भी पता है लोग वोट क्यों करने गए थे वो भी पता है और इसलिए मैं उसका बढ़न नहीं करता हूँ लेकिन यह बात सही है कि 1971 के बाद देश ने पहली बार एक सरकार को प्रो-इंकममंसी जनादेश दिया है साथ वाई जो प्रचंड जनादेश भारत ने दिया है आपको खुशी हुई कि नहीं हुई तो यह जीत किसकी है किसकी जीत है जब मैं आपसे जवाब सुनता हूँ इतना आनंद आता है कि सच्चाई की जीत है यह हिंदुस्तान के लोगतंत्र की जीत है भारत के मन को आप जपन में बैठ करके भी भली भाती समझ पाते हैं अनुभोग कर पाते हैं उनके एस्पिरेशन्स और आपके एस्पिरेशन्स के बीच में कोई फर्क महसूस नहीं होता है तब जाकर के जवाब आपके मोच से सुनने का आउसर मिलता है और तब मन को भावत संतोष होता है कि हम सही दिशा में हैं कभी कभी स्टेडियम में हम क्रिकेट मैच देखते हैं तो बाद में पता चलता है कि आउट कैसे हुआ बॉल कहां से कहां गया था लेकिन जो घर में टीवी पर देखता है दूर से देखता है उसको तुरंत पता चलता है कि वेवलेंथ में गड़ बड़ है इसलिए आउट है और इसलिए आप इतने दूर बैट कर जो हिंदुस्तान को देखते हैं तो सत्य पकड़ने की ताकत आ आदा है और इसलिए भी आपके जवाब कि सच्चाई की जीत लोगतंत्र की जीत देश वाचियों की जीत मेरे लिए जवाब बहुत बड़ी एहमियत रखते हैं मुझे एक नई ताकत देते हैं नई प्रेणा देते हैं और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ democratic values के प्रती समर्पित रहते हुए आशाओं और आकांशाओं के प्रती विश्वास इस जीत के पीछे भी एक कारण है और कल्पना कीजिए 61 क्रोड वोटर से 40-45 डिग्री टेंपरिचर में अपने घर से कहीं दूर जा करके वोट किया है 61 क्रोड अगर चाइना को छोड़ दें तो दुनिया के किसी देश की पॉपिलेशन से ज़्यादा मद्दाता है और भारत में लोगतंत्र की विशालता व्यापक्ता उसका भी अंदाज 10 लाख 10 लाख 10 लाख पोलिंग स्टेशन्स और मॉर दन 40 लाख EVM मशीन मॉर दन 600 पुलिटिकल पार्टी एक्टिव थी चुनाओं में भागिदार थी और मॉर दन 8000 केंडिडेट्स कितना बड़ा उत्सव होगा लोगतंत्र का मानवता के इतिहास में इससे बड़ा लोगतंत्रिक चुनाओं नहीं हुआ है और हर भारतियों किस बात का गर्व होना चाहिए बविश में भी इस रेकोर्ड को अगर कोई तोड़ेगा इस रेकोर्ड को अगर कोई बहतर बनाएगा तो वो हक भी हिंदुस्तान के हाथ में है एक प्रगार से इसका कॉपिराइट भरत को पात है भारतियों होने के नाते हम सभी को भारत के सुभचिंतकों को तो इस पर गर्व है ही पूरे विश्व को भी ये प्रेरित करने वाला है इससे फिर साबित हुआ है कि लोगतंत्र के प्रती भारत के सामान्य जन की निष्ठा अटूट है हमारी लोगतंत्रिक संस्ताएं और लोगतंत्रिक प्रणाली दुनिया में अग्रणी है साथ्यों भारत की यही शक्ति 21 सदी के विश्व को नई उम्मीद देने वाली है यह चुना उसका प्रभाव सिर्फ भारत तक सिमित रहने वाले नहीं है विश्व के लोगतंत्रिक मन को यह प्रेरित करने वाली घंडा है न्यू इंडिया के आशाओं और आकांख्षाओं को पूरा करने के लिए यह जनादेश मिला है और यह आदेश पूरे विश्व के साथ हमारे समंधों को भी नई उर्जा लेगा अब दुनिया भारत के साथ जब बात करेगी तो इसको विश्वास है यह बाई यह जनता जनादन इन्होंने इस सरकार को चुना है पुर्ण भोमत के साथ चुना है और इनके साथ जो कुछ भी ताय करेंगे यह आगे ले जाएंगे विश्वास आपने आप पैदा होता है आंतराश्चे समंधों में पूर्ण भोमत वाली सरकार होने बहुत बड़ी बात होती है लेकिन पूर्ण भोमत वाली सरकार में भी पहले से अधिक जन्वत जब जुड़ता है तो वो सक्ती तो भड़ती हैं लेकिन उससे ज़्यादा विश्वास बड़ता है सबका साथ, सबका विकास और उसमें लोगों ने अमृत मिलाया सबका विश्वास इसी मंत्र पर हम चल रहे हैं वो भारत पर दुनिया के विश्वास को भी और मजबुत करेगा और विश्व को आस्वस्त करेगा यह यह मैं अनुभव कर रहा यह विश्व को आस्वस्त करेगा साथियों जब दुनिया के साथ भारत के रिस्तों की बात आती है स्थान है यह रिष्टे आज के नहीं हैं बलकि सधियों के हैं इनके मूल में आत्मियता है सद्भावना है एक दूसरे की संस्कृति और सभ्यता के लिए सम्मान है इन रिष्टों की एक कड़ी महात्मा गांदी जी से भी जुड़ती है संयोग से यह पुझ्य बापु की 150 भी जन्म जैन्ति का भी वर्षा है गांदी जी की एक सीख बच्पन से हम लोग सुनते आये हैं समझते आये हैं और वो सीख थी बुरा मत देखो बुरा मत सुनो बुरा मत कहो भारत का बच्चा बच्चा इसे भली भाती जानता है लेकिन बहुत कम लोगों के पता है कि जीन तीन बंदरों को इस संदेश के लिए बापु ने चुना उनका जन्वदाता सत्तरवी सदी का जपान है 17th सेंचुरी का जपान है मिजहारू, किकाजारू और इवाजारू जपान की धरोर है, जिनको पुझे बापुरे एक महान सामाजिक संदेश के लिए प्रतिकात्पक्त के रूप में चुना और उसको प्रचारित किया, प्रसारित किया साथियों हमारे आचार, वेहवार और संस्कार की एक कड़ी जपान में बउद धर्म के आने से भी पहले की बताई जाती है अभी अगले महिने क्योटों में गियोन त्योहार आने वाला है और इस गियोन त्योहार में जिस रत का उप्योग होता है उसकी सजावट भारतियर रेशम के धागों से होती है और यह परंपर आज की नहीं है अंगिनत काल से चली आ रही है इसी तरह सीची फुकुजीन सेवन गॉड्स अप फॉर्चुन उन सेवन गॉड्स में से चार का सम्मन सीधा सीधा भारत से है मा सरस्वते की बेंजाई तेन मा लक्षमे की कीचीजयो तेन वगवान कुबेर की विशामोन और महाकाल की दाईकों को तेन के रुपे जापान में मानने ता है साथियो फैब्रिक प्रिंटिंग के जो शिबोरी आर्ट भारत और जापान के रिस्तों का एक बहुत पुराना एक प्रकार चे ताना बाना है सुत्र है गुजरात के कच और जामनगर में सद्यों से बांधनी जिसको कहते हैं बंधनी कोई बोलते हैं कोई बांधनी बोलता है उसके कलाकार इस कला में उसी रेशिस्ट टेक्रिक का उप्योग करते हैं जो यहां भी सद्यों से इस्तवाल है यह जपान में उस काम को करने वाले लोग और कच्छ में और जामनगर में करने वाले आपको जैसे ही लगेगा आप जपान में है और जपान वाले महां जाएगे लगेगा गुजरात में इतनी similarity है इतना ही नहीं हमारे बोलचाल के भी कुछ सुत्र है जो हमें जोडते हैं जिसे भारत में ध्यान कहा जाता है उसे जपान में जेन कहा जाता है और जिसे भारत में सेवा कहा जाता है उसे जपान में भी सेवा ही कहा जाता है सेवा परमो धर्मह यानि निश्वार्त सेवा को भारतिय दर्शन में सबसे बड़ा धर्म माना गया है वही जापान के समाज ने इसको जी करके दिखाया है साध्यो स्वामी विवेकानन गुर्देव रविंदरना टागोर महत्मा गांदी नेताजी सुपास्ट दर्वोष जस्टिस राधा विनोत पाग सहीत अनेग भारतियों ने जापान के साथ हमारे रिष्टों को मजबूत किया है जापान में भी भारत और भारतियों के लिए प्यार और सम्मान का भाव रहा है इसी का परणाम था कि दूसरे विश्वे उद्ध की समाप्ति के बात से ही भारत जपान के बीच के रिष्टे और मजबूत होने लगे लगबग दो दसक पहले प्रधान मंत्री अटर भीहरी बात पाई जी और प्रधान मंत्री योशिरो मोरी जी ने मिलकर हमारे रिष्टों को ग्लोबल पार्टनर्शी का रूप दिया था कि 2004 में प्रधान मंत्री बनने के बाद मुझे मेरे मित्र प्रधान मंत्री सिंज्जो आबे के साथ मिलकर इस दोस्ति को मजबूत करने का मुखा मिला हम अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन्सिप को राजधानियों और राजनाइकों के अपचारिकताओं के दाएरे से भार न टोक्यों के अलावा क्योटो ओसाका कोबे यामानाशी इसकी आत्राइबी कि यहां कोबे तो मैं कभी कभी गलती हो जाती कभी कहता हूं चार बार कभी कहता हूं पाट बार कभी कहता हूं थीन बार लेकिन बाहर बाहर आया हूँ और पीएम नहीं था तब भी आता था आपके साथ बैटता था प्रधान मत्री आबेजी ने पिछले वर्ष यामानासी में अपने घर में उन्होंने मेरा स्वागत किया उनका इस्पेशल जेस्चर हर हिंदुस्तानी की दिल को छूने वाली बात है वन्हा डिप्लोमेटिक रेलेशन में इस प्रकार का पर्सनल टच बहुत कम होता है दिली के अलावा हमदाबाद और वारानसी प्रधान अवेज को मेरे मित्र को ले जाने का सवभाग मुझे मिला प्रधान मत्री आवेज मेरे संसजीक छेत्र और दुनिया की सबसे पुराणी संसकुतिक और आठ्धाति मिनागरी में से एक काशि में गंगा आरती में भी शामीर हुए है और सिल्ब शामीर हुए नहीं उनको जब भी जहां पर कुछ भी बोलने का मोका आया उस आरती के समय उन्हाने जो अध्यात्म की अनुभूती की उसका जिक्र किये बिना वो रहे नहीं आज भी उसका उलेक करते हैं उनकी ये तस्वीरे भी हर भारतिये के मन में बस गई है साथियों बीते च्छ दस्वकों से अधिक समय में भारत की विकास यात्रा में जहापान की एक महत्वपुन भूमी का रही है 21 सदी के न्यू इंडिया में ये रोल और मजबूत होने वाला है 1958 में जापान ने अपना पहला ये ये लोन भारत को ही स्विक्रुत किया था 1958 में इसके बाद से ही जापानी कंप्रिया भारत में काम कर रही है और उन्होंने उत्तम गुणवत्ता के लिए अपनी एक अलग पहचान बनाई है एक समय था जब हम कार बनाने में सहयोग कर रहे थे और आज हम बुलेट ट्रेन बनाने में सहयोग कर रहे है आज पूरव से पस्चिम तक उत्तर से दक्षिन तक भारत का ऐसा कोई भाग नहीं है जहां जपान के प्रोजेक्स या इन्वेस्टमेंट ने अपनी चाप न छोड़ी हो इसी प्रकार भारत का टैलेंट और मेंट पावर यहां जापान की अर्थे वबस्ता को मजबूत करने में अपना योगदान दे रहा है सात्यों न्यू इंडिया में हमारा यह सहयोग और व्यापक होने वाला है हम आने वाले पांच वर्षों में भारत को फाइव ट्रिलियन डॉलर की एकोनोमी बनाने के लक्ष के साथ आगे बढ़ रहा है सोशल सेक्टर हमारी प्राश्विक्ता है इसके साथ साथ इंफा सेक्टर भी व्यापक इंवेस्टमेंट उस पर भी हमारा अप्बल है विशेस तोर पर डिजिटल इंफा सेक्टर भारत को आज पुरी दुनिया में निवेश के लिए एक आकर्शक अवसर के रुप में सामने रखता है भारत में डिजिटल लिट्रेसी आज बहुत तेजी से बढ़ रही है डिजिपल ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड्स दर पर है इनोवेशन और इंकुबेशन के लिए एक बहुत बड़ा इंफा सेक्टर तयार हो रहा है एक नया माहूल अनुभव आ रहा है इसी के बल पर आने वाले पांच वर्षों में पच्चास हजार स्टार्टर्प्स का इको सिस्टीम भारत को बनाने का लक्ष हमने रखा है कि साथ्यों अक्सर यह कहां जाता है कि स्काइद लिमिट किसी जमाने में ठीक था लेकिन भारत इस लिमिट से आगे आगे जाकर स्पेस को गंभीरता से एक्स्प्लोर कर रहा है भारत की 130 करोड जनता के जीवन को आसान और सुरक्षित बनाने के लिए सस्ती और प्रभावी स्पेस टेक्नोलोजी हासिल करना हमारा लक्ष है मुझे खुशी है कि हम सफलता के साथ आगे बढ़ पा रहे हैं हाल में फोनी साइक्लोन सहीद अनेक चुनोतियों को भारत कम से कम नुक्सान के साथ मैनेज कर पाया और दुनिया ने उसके बड़ी सरहाना की कि किस प्रकार से गवर्मेंट मसिंदी, हुमन डिसोर्स, स्पेस टेक्नोलोजी, इन सब को मिला करके कैसे परफॉर्म किया जा सकता है वो भारत करके दिखाया और वो भी एक तरफ पुरा देश चुनाओ के आपाधापी में विस्त था तब भी इस काम को उत्तम तरीके से पुरा किया और विश्वने इसको सरहा है और इसे हमें होसला मिल रहा है यही कारण है कि कुछ महिनों मेही हम हमारे मून मिशन को आगे बढ़ाते हुए चंद्रयान टू लॉंच करने वाले साल 2022 तक अपना पहला मेंड मिशन गगन यान बेजने की तैयारी में हम है और कोई हिंदुस्तानी तिरंगा जहन्ना वहाँ फेराए यह सपना लेकर के काम कर रहे है कि स्पेस में हमारा अपना स्टेशन हो इसके लिए संभावनाओं को तलासा जा रहा है यह जितने भी काम हम कर रहे हैं कि आज हंदुस्तान में अगा एक्सपिरेशन से भड़ा हुआ एक नियो मिडल प्लास एक बहुत बड़क सुसाइटी में है कि जिसके सपने बहुत है कि जिसके आखांग्षाय बहुत है कि जिसको तेज गति से परणाम की प्रतिक्षा है उसके अनुरूप हम विकांस की नई नई विधाओं को विक्सित कर रहे हैं साथ क्यों ऐसे समय में जब पुरी दुनिया भारत को संभावनाओं के गेटवे के रुप में देख रही हैं तब जापान के साथ हमारा तालमेल भी नई उंचाई ताय करने वाला है मैं तो यह मानता हूं कि जापान की काईजन फिलोसोफी भारत जापान सबंधों की प्रक्यति पर भी लागू होती है मैं जब गुजराथ में मुख्यमंत्री था तो मैं मेरे सीएम के सब स्टाप को एक काईजन की ट्रेनिंग दिलवाता था लगातार क्योंकि काईजन की प्रक्या एक ऐसी प्रक्या जो कभी रूपती नहीं है हमारे समन्द लगातार बढ़ते रहेंगे बुलंद होते रहेंगे साथियों प्रधान मंत्री के रूप में यह मेरी जपान की चौथी आत्रा है सभी आत्राओं में मैंने जपान में भारत के प्रती एक आत्मियता एक अपनापन अनुभव किया है अपने सभ्यता और अपने मुल्यों पर गर्व करना टैलेंट और टेक्नोलोजी को राष्ट निर्माण का हिस्सा बनाना और ट्रेडीशन के दाइरे में बनाना यह मैंने जपान में प्रत्रिक्ष अनुभव किया है और ऐसा महसूस करने वाला मैं अकेला व्यक्ति नहीं तो स्वामी विवेकान अन्जी ने भी एक सज़ी पहले जब जापान की यात्रा की थी तो वो भी यहां के सभ्यता जनता के समर्पन और वर्क एथिस से बहुत प्रभावित हुए थी तब स्वामी विवेकान जी ने तो यहां तक कहां था कि हर भारतियों को जापान की यात्रा करनी चाहिए तिकिर उस समय जरा जन संग्या कम थी अब यह तो संभोव नहीं हो पाएगा गए 130 करोड़ लोग कि खर हम भी मानते हैं लेकिन 130 करोड़ भारतियों के प्रतिनी धी आप सब यहां पर है आप जापान की बातों को यहां के वर्क कल्चर को वर्क एथिक को यहां के टाइलेंट को यहां के ट्रेडिशन को यहां के टेक्नोलोजी को भारत पहुचाते रहें और भारत के बातें यहां के जन सामाने को सुनाते रहें यही सेतु हमारी हमें नई शक्ति देता है नित्य नूतन व्यवस्था में परिवर्थित करता है समंद्रों को प्राणवान बनाता है यह रिचुवल्स नहीं है एक जीवन्त व्यवस्था है और जीवन्त व्यवस्था जन सामाने के जुड़ने से बनती है अंत मैं मैं मेरी बात समाप्त करने से पहले आप सभी का जपान वास्यों का भारत वास्यों का और अपने सभी जपानी बहनों भाईयों के लिए मैं कामरा करता हूं नए रेवा एरा रेवा यूग मैं आप सब के जीवन इस यूग के नाम के अनुरूप सुन्दर हार्मनी हमेशा रखे जापान में और विशेश लूप से कोबे में में हर बार आपने जिस आत्मियता से मेरा स्वागत सदकार और सम्मान किया है उसके लिए मैं रदेश से आपका आभार प्रगट करता हूं शायद आपको पता चला आओगा इस 21 जून को हंतराश्ची योगा दिवस्ता और भारत सरकार योगा के प्रचार प्रशार और विकास विस्तार के लिए काम करने वानी समस्ताओं को व्यक्तियों को हंदुस्तान में भी और हंदुस्तान के बार भी उनको सम्मानित करती हैं उनको इनाम देती हैं आपको पता चला होगा इस बार जापान में योग के लिए काम करने वाली समस्ता को भारत सरकार genome सम्मानित करने का दिन एन्यनय किया है यह बहुत बढ़े गर्वती बार फिर एक बार आप सबके बीच आने का मुझे मुका मिला आपके हाशिरवाद प्राप्त करने का आउसर मिला मैं आपका रदे से बहुत बहुत आफार व्यक्त करता हूं दो मा अरिगातो गोजाई मास्ट धन्यवाद जोजी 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